नमस्कार, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। इस वीडियो में हम लोग अध्ययन करने वाले हैं पत्र लेखन के बारे में, लेकिन इस पत्र लेखन का विषय है पड़ोसी द्वारा सरकारी ज़मीन पर निर्माण कार्य। अर्थात हम लोग कभी-कभी देखते होंगे कि जो गोचर ज़मीन होती है या जो शासन की ज़मीन होती है, वहाँ पर लोग अवैध रूप से निर्माण कार्य शुरू कर देते हैं या फिर वहाँ पर अतिक्रमण कर देते हैं, अर्थात अपनी ज़मीन बढ़ाकर सरकारी ज़मीन पर भी वो लोग अतिक्रमण कर देते हैं। ऐसी स्थिति में हम लोग किसे पत्र लिखे और कैसे पत्र लिखे, इस पर हम लोग इस वीडियो में विचार करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोगों को लिख लेना है दिनांक। याद रखिए, दिनांक आप हमेशा D D M M Y Y Y Y format में ही लिखिएगा। और इस पत्र में दो रंगों का प्रयोग किया गया है। ब्लू रंग जो है वो चेंजेबल नहीं है, अर्थात वो कांस्टेंट रहेगा, आप अपनी सुविधा अनुसार उसे चेंज कर सकते हैं, लेकिन रेड कलर में जो भी लिखे गए हैं वो चेंजेबल है। दिनांक तत्पश्चात सेवा में श्रीमान उप जिलाधिकारी, उप जिलाधिकारी कहने का मतलब हुआ एसडीएम, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, उप जिलाधिकारी कार्यालय, Udit Nagar, Rourkela seven six nine zero zero one. अब यहाँ हम लोग विषय लिखेंगे, सरकारी ज़मीन पर जबरन कब्जा करने का सामान्य विरोध करने पर जान माल की धमकी दिए जाने के संदर्भ में। अर्थात मैंने या हम मोहल्ले वासियों ने जब उक्त व्यक्ति से बात की कि आप इस शासन की ज़मीन पर या सरकारी ज़मीन पर निर्माण कार्य क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने जान माल की धमकी दी। फिर लिखेंगे, महोदय, मैं Avinash Ranjan Gupta आपके नगर क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ब्राह्मणी तरंग पुलिस स्टेशन से संबद्ध टीसीआई इलाके का निवासी हूँ। सबसे पहले आपको अपना एड्रेस लिख देना है। अत्यंत विनम्रतापूर्वक मैं कुछ अनचाहे तथ्य आपके संज्ञान में लाना चाहता हूँ। मेरे घर के सामने जो ज़मीन खाली पड़ी है वह शासन की है। सरकारी भूमि होने के नाते वहाँ किसी भी तरह का अवैध निर्माण तथा अतिक्रमण नहीं किया जा सकता, परंतु नियमों की अवहेलना करके एक दबंग प्रवृत्ति के व्यक्ति द्वारा वहाँ कब्जा और निर्माण कार्य किया जा रहा है।
इस संबंध में जब हमने सामान्य रूप से उस व्यक्ति से बात की तो वे मारपीट पर उतारू हो गए और अपशब्दों का भी प्रयोग करने लगे। मामला कहीं हिंसात्मक रूप न ले ले, हमने वहाँ से लौट जाना ही बेहतर समझा। कुछ दिनों के पश्चात हम सभी मोहल्ले वासियों ने सामूहिक रूप से एक एफआईआर अर्थात फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट उक्त थाने में दर्ज की, पर तीन महीने बीत जाने के बाद भी कुछ कार्रवाई नहीं हुई है। इससे मेरे सहित यहाँ रहने वाले अन्य लोगों के मन में भी भय बना हुआ है। अतः आप श्रीमान से निवेदन है कि उक्त भूमि को अवैध कब्जे से मुक्त कराने हेतु तथा हम सब जनसाधारण की सुरक्षा सुनिश्चित करने हेतु आवश्यक कार्रवाई करने की कृपा करें। इस कार्य के लिए हम आपसे सदैव आभारी रहेंगे। मेरा आपसे एक अतिरिक्त निवेदन है कि मेरी शिकायत को गोपनीय रखें, क्योंकि इस संदर्भ में नाम अथवा किसी भी सूचना के सामने आने पर संबंधित दबंग व्यक्ति द्वारा मुझे जान माल का नुकसान पहुंचाए जाने का खतरा है। धन्यवाद। भवदीय Avinash Ranjan Gupta, TCI Brahmani Tarang। और इसके बाद देखिए संलग्नक। संलग्नक अर्थात इस पत्र के साथ आप क्या-क्या अटैच कर रहे हैं। तो इस पत्र के साथ मेरे मोहल्ले का भू नक्शा, शासन की ज़मीन का भू नक्शा, शासन की ज़मीन पर निर्माण कार्य के फ़ोटो, एफआईआर की एक प्रति अर्थात फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट की एक कॉपी, मोहल्ले वासियों द्वारा हस्ताक्षरित प्रति। देखिए, जब आप सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स देंगे तो आपके पत्र का वजन बढ़ जाएगा और उस पत्र पर आवश्यक कार्रवाई तत्काल प्रभाव से होगी। और जहाँ तक ये भू नक्शा की बात है तो आप भू नक्शा एक वेबसाइट है, वहाँ पर जाकर ये अपने ज़मीन का या किसी की ज़मीन का नक्शा, मौजा और ज़मीन से जुड़ी इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से अगर हम लोग एसडीएम को पत्र लिखते हैं तो मेरा ये मानना है कि तत्काल प्रभाव से ज़रूर एक्शन लिया जाएगा। इसी के साथ ये पत्र यहीं समाप्त होता है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर अच्छा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। हम पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।